नमस्ते दोस्तों आज आरे हम लोग बात करने वाले है कि जो हमारी नीद की प्रॉब्लम है क्यार विंटर्स में हमें नीद बहुत ज्यादा आती है और क्योंकि जेए मेंस बहुत नजदीक आ चुका है we have less than a month for its preparation तो इस time अगर हम पढ़ते पढ़ते सो गए then it can be a drastic a very very drastic thing for us तो अब है इसका solution क्या आज हम इस पर बात करने वाले है और यार एक 4 second का intro जो मेरे एक subscriber ने मेरे लिए बनाया था I am very happy for that उसको भी मैं प्ले करने वाला हूँ if you are new to my channel then please subscribe it right now and do press the bell icon जैसे कि किसी भी नहीं वीडियो का notification आप तक सबसे पहले पहुंचे so guys हम root cause में जाएंगे यार क्यों हमें नींद क्यों आते है winters में and in fact you will be shocked to know that winters does not directly affect your sleeping cycle sleep आना या ना आना winter के होने ना होने बिटेपन नहीं करता to your surprise it is due to our bad habits it is due to the improper posture in which we sit during our studies that makes us sleep जब winters में सर्दी होती है मान लीजा आप रात को late night study कर रहे हैं एक बज़े डेट बज़े दो बज़े आपको बहुत ज्यादा ठंड लग रहे हैं आप टेवल में बैठे थे आपने सोचा कि आप मुझे ठंड बहुत लग रहे हैं आपका जो पॉस्चर है वो एक अक्टिव स्टेट से इन अक्टिव स्टेट की तरफ ट्रांस्वर्म होना शुरू हो जाएग यार दोस्तों स्लीप का स्लीप आने का में कॉल से यही होता है कि हमारा जो पॉस्चर है पॉस्चर मतलब आप किस तरीक ऐसे बैठे हो हो वो चीज आपकी अगर इंप्रॉबर है तो अगर मैं सीधा ना बैठू हूँ मैं थोड़ा सा धीला हो जाऊँ मेरा जो बैक है मैं उसको कर्व करके बैठू हूँ तो मुझे जो नीन्द है वो बहुत ज़्यादा जल्दी आ जाए तो अगर मैं सीधा बैठू हूँ गा तो मुझे जादा टाइम तक बॉड़ी को सस्टेन करने में कोई काम करने में हेल्प मिलेगी तो हमारा पॉस्चर बहुत इंपोर्टेंट रोल प्ले करता है और जब भी आपको नीन्द आ रही होना अभी बारी नोटेस करना कि उस टाइम आपका जो पॉस्चर है वो कैसा है 99% चांसेज यह हैं कि उस टाइम आपका जो पॉस्चर होगा वो बहुत ज़्यादा इंप्रॉपर होगा या तो आप थोड़ा लेटने वाले पॉस्चर में होंगे या फिर आप जैसे मैंने भी आपको बताया था अब बैक को कर करके बैठे होंगे जारतर बात दोस्चर आना यही होता है कि जब विंटर समें हम लेट नाइट में स्टेडी कर रहे होते हैं तो जनरली हम बैठ की उपर बैठ के बढ़ रहे होते हैं या फिर हम बैठ की उपर लेट कर रजाई उड़कर पढ़ रहे होते हैं जो कि बहुत बहुत गलत चीज है, अगर आप लेट कर बढ़ रहे हो या फिर इंफाक आप बैट के बैट के बढ़ रहे हो न, then also आपका जो पॉस्टर है, वो सही नहीं है, and you are bound to sleep in the next 10 to 15 minutes, तो आप इसका solution क्या है, पहला तो आपका पॉस्टर हमेशा सही रहना चाहिए, जब भी आप पढ़ाए कर रहे है, make sure कि आपका पॉस्टर सही है, अगर आप जो पढ़ रहे हैं, वो आपको याद नहीं हो रहा, आपकी memory में वो ज़्याद अच्छे से store नहीं हो रहा, then also posture has a very very important role in it, जब हमारी backbone सीधी रहती है, तो proper blood flow होता है, brain तक proper oxygen पहुंचती है, हमारी retention power जो है, वो काफी ज़्यादा enhance हो जाए, तो यार, पहला चीज तो posture है, दूसरी चीज है, अगर आप लोग सुबह उठके पढ़रा चाहरे हैं, अगर आप जल्दी उठते हैं सुबह, या फिर आप अगर रात में भी लेट तक पढ़रा है, तो make sure कि ऐसा ना हो, कि आपकी बॉड़ी को ये need हो कि मैं रजाई के नदर जाके बैठ हूँ, यानि कि आपको ठंड लगनी ही नहीं चाहिए, आप जो जो कर सकते हो, जो जो पहन सकते हो, आपको स्वेटर पहनना है, स्वेटर पहनन लो, फिर भी ठंड नहीं जा रही, ठंड लग रही है, जैकेट पहनलो, जैकेट से भी ठंड नहीं रुक रही है, भाई टोपी लगा लो, टोपी से भी नहीं रुक रही है, सॉक्स पहनलो यार, गलवस पहनलो, जो जो आप कर सकते हो नहीं, और muffler डाल लो, overcoat, बहुत से ही चीज़ हैं, आप जो कर सकते हो, आप वो कर लो, but make sure कि आपके body को ये message ना मिले, brain से, कि यार मुझे ठंड लग रही है, and I need to go into the blanket, I need to go into the quilt, जैसे ही message मिलेगा, पहली बात तो आपको क्या जो ध्यान था, जो आप पूरा का पूरा अधंग से concentrate करके पढ़ रहे थे, एक तो वो deviate हो गया, दूसरा, जैसे ही आप रजाई में जाओगे, आपका posture बगड़ा, जैसे आपका posture बगड़ाएगा, आपको नीन दारी शुरू हो जाएगा, तो आर इसके permanent solution यही है, कि जब भी आप पढ़ो, तो posture अपना बिलकुल straight रखे पढ़ो, posture बिलकुल सही रखो, और दूसरा, अपनी body के पर proper clothes पहन के रखो, sweater पहन हो, inners पहन हो, thermals, jacket, जो जो भी आप पहन सकते हो, पहन हो, but ensure कि आपकी body को ठंड ना लग रही हो, पढ़ते सकते हो, तो आर, I hope कि you would have got something concrete out of this video, अगर आपको वीडियो सही में अच्छे लगी, तो प्लीज इसे like कर देना, लास्ट वीडियो पे काफी अच्छा response था आप लोगों का, I got around 85 likes and 0 dislike, तो आर, उससे मुझे काफी inspiration मिली, काफी motivation मिली, क्या मतलब content जो है, वो पसंद आ रहे हैं लोगों को, चलो इस बार देखते हैं, आप लो 100 likes कर पादेंगे नहीं, कर पादेंगे एक target, जो मैंने description में दे रखिए, उस पर I have also an Instagram handle, जब मैं regularly कुछ नए-ने interesting चीज़े post करता रहता हूं, related to exams, some previous papers, some formula sheets, some formula sheets, some revision charts and etc. तो आप मुझे वहां भी जाके follow कर लें, so guys, अब next video मिलते हैं, video कैसे लगी, comment करके बताना, जय हिंद, बंदे मात.